तो दोस्तों ये गाजर हमने भिगो दी थी इसकी और भिगोकर अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद आप गाजर अपनी क्वांटिटी के हिसाब से एक किलो दो किलो जो भी है आप ले सकते हैं। और उसके बाद हम इसका गाजर का इस जो रेशे होते हैं इसका इस तरीके से छिलका उतार देंगे छुरी या पिलर से ये। और सारी गाजर का इसी तरीके से छिलका उतारने के बाद उसको एक बार अच्छे से वॉश कर लेंगे।
गाजर को अच्छे से धोना है और धोने के बाद उसको कद्दूकस कर लेंगे हम।
दोस्तों ये कुकर हमने रख दिया है, ये हल्का सा गर्म हो चुका है, देखिए इसमें भी कुछ भी नहीं है। आज हम इस डिश को कुकर में बनाएंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले एक बड़ा चम्मच देसी घी डालेंगे, क्योंकि इसमें हम खोया वगैरह दूध वगैरह कुछ नहीं डाल रहे हैं, तो ये देसी घी डालकर ही बनाएंगे। इसमें हम देसी घी डाल दिया है। अब यहाँ पर हम अपनी ये गाजर डाल देंगे इसके अंदर कुकर में। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, या फिर ये कहें कि एक मिनट लगभग इसको भून लेंगे, ताकि इसका जो मॉइस्चर है वो थोड़ा सा हल्का सा कम हो जाएगा। तो ये भूनने के बाद अब हमें क्या करना है, यहाँ पर इसमें हम ज़्यादा दूध और खोया इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो हम यहाँ पे लगभग एक कप दूध हम लेंगे, वो भी हम इसलिए डालेंगे इसमें दूध, ये देखिए एक कप से कम ही है दूध, थोड़ा सा एक वन तिहाई है दूध, तो इसको इसलिए डालेंगे ताकि ये इसको गलने में आसानी हो जाए, ताकि हमारी ये जो गाजर है अच्छे से गल सके। बस इतना ही दूध इसमें हम ऐड करेंगे सिर्फ हाँ गलने के लिए। अब इसके बाद हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। इसमें हम कुकर बंद कर देंगे और एक से दो सीटी लगा लेंगे कुकर। तो अब हम देखते हैं कि हमारी गाजर का क्या हाल है। ये देखिए दोस्तों, गाजर हमारी पक चुकी है। हम इसको चेक भी कर लेते हैं कि ठीक से पकी है या नहीं है। हाँ, ये पक गई है। और इसका इसमें पानी क्योंकि हमने दूध को डाला ही नहीं था, एक कप डाला था तो वो तो पकने में ही ख़त्म हो गया है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार जितना मीठा खाना पसंद है उस हिसाब से चीनी डाल दीजिएगा। यहाँ पर हम दूध या खोया नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, बिना खोए और दूध का हम हलवा बना रहे हैं। इसमें ना ही खोया है ना ही दूध है। और ये चीनी पड़ते ही इसमें पानी छूटने लगेगा यहाँ पर। फिर इसके बाद हम इसके साथ ही इसमें एक चम्मच घी और डालेंगे, देसी घी, वो भी डाल देंगे। आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो इससे हमारे जो हलवा बनेगा वो टेस्टी बनेगा और उसमें काफ़ी शाइन आ जाएगा। अब दोस्तों ये हमारी वीडियो अभी लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, इसमें कुछ चीज़ें और भी हम ऐड करेंगे, तो प्लीज़ हमारी वीडियो में बने रहिएगा। और अगर हमारी ये डिश अच्छी लग रही हो तो, वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और नए नए आइडियाज़ के लिए, रेसिपीज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।
अब हम यहाँ पर आधा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच डालना है इलायची पाउडर, और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस स्टेज पर आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर सादा बना रहे हैं बिना ड्राई फ्रूट्स के। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स वगैरह मिक्स कर सकते हैं इसमें अपनी इच्छा अनुसार, लेकिन अभी हम इसमें ड्राई फ्रूट्स नहीं मिक्स कर रहे हैं, बिल्कुल सिंपल बनाएंगे। और ये हमारे पास हमने लिया है यहाँ पर, इसमें सूखा दूध मिल्क पाउडर जो आता है वो इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच। आप तो चाहें तो ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर खोया वगैरह नहीं मिला रहे हैं और बिना दूध खोया के ये बना रहे हैं, तो इसमें हम यहाँ पे दूध का पाउडर मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा बनेगा, बहुत ही अच्छा टेस्टी स्वाद आएगा इसमें। देखिए हमारा ये हलवा तैयार बनकर तैयार हो गया है। ये बहुत ही डिलीशियस बना है, जबकि हमने इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स वगैरह कुछ भी अभी नहीं डाला है और ना ही इसमें दूध का इस्तेमाल किया है, ना खोए का इस्तेमाल किया है। आप लोग इसको बनाइएगा और कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारी ये रेसिपी, हलवा की रेसिपी आपको कैसी लगी। Bye bye.